श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? देखिए, आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है। वैशाख का पवित्र महीना चल रहा है और हम सभी जानते हैं कि वैशाख के पवित्र महीने की प्रदोष कितनी ज़्यादा शुभ होती है और वैशाख प्रदोष पर करने वाले तीन विशेष उपाय के बारे में आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। देखो, मई के महीने में दो प्रदोष पड़ने वाली है। एक पड़ेगी 5 मई को, जो कि रविवार का दिन होने वाला है। साथ ही साथ दूसरी प्रदोष की जो तिथि पड़ेगी वो पड़ेगी 20 मई को, यानी कि 5 और 20 मई को रवि प्रदोष और सोम प्रदोष पर करने वाले ये विशेष उपाय हैं। इस मौके को आपको गंवाना नहीं है। साल में केवल दो बार ऐसे मौके मिलते हैं इन उपायों को करने के लिए, जो कि वैशाख की प्रदोष पर ही किए जाते हैं। देखो, आज के इस पूरे वीडियो में तीन महा उपाय बताएंगे और ये तीनों उपाय कांटे से आपको करना है, शहद से ओम बनाने वाला विशेष उपाय है, कुंदकेश्वर महादेव का रोग मुक्ति का उपाय है। तो तीनों उपाय बेहद खास होने वाले हैं, इसलिए इस वीडियो को बिल्कुल ध्यान से समझना। एक एक करते हुए हम उपायों को समझेंगे। पूज्य गुरुदेव पंडित प्रदीप जी मिश्रा की ही कथा सुन करके, समझ करके समझाने का प्रयास करूंगा, लेकिन उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं, चैनल पर यदि आप पहली बार आए हो तो चैनल को ज़रूर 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 सब्सक्राइब करना और कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम ज़रूर लिखना। देखो, सबसे पहले उपाय के बारे में बात करते हैं। आपको स्क्रीन पर दिख रहे होंगे 7 कांटे, ठीक है। ये कांटे आपको लेना है belpatra के पेड़ के वहाँ से। belpatra का पेड़ होगा आपके घर के आसपास, जहाँ कहीं भी हो, वहाँ से आपको 7 कांटे आपको लेकर के आना है, ठीक है। belpatra नहीं लेकर के आना है, belpatra के 7 कांटे आपको लेकर के आना है। 7 कांटे आप लेकर के आएंगे, साथ मिलेंगे तांबे के पात्र के अंदर जल। देखो, ये कांटे आपके जीवन में आ रही जितनी भी परेशानियां हैं, बड़ी से बड़ी विपदा, बड़ी से बड़ी परेशानी, बड़ी से बड़ी चिंताओं को खत्म करने के लिए, जो अगर आपके जीवन में एक ऐसी समस्या आ गई है जिसका हल आपको समझ में नहीं आ रहा है, तो वैशाख के महीने में रवि प्रदोष यानी कि 5 मई या तो फिर 20 मई को सोमवार के प्रदोष पर आप ये उपाय कर सकते हैं और ये मौका आपको गंवाना नहीं है। बड़ी से बड़ी विपदा परेशानी दूर करने के लिए 7 कांटे आपको लेना है, जो कि आपको आपके जीवन में साथ देने वाले हैं। साथ में तांबे के पात्र के अंदर जल लेकर के जाना है। सबसे पहले तांबे के पात्र से देखो क्या करना है, भगवान शिव के मंदिर में जाना और उत्तरमुखी होकर के एक लोटा जल आप भगवान को अर्पित कर देना। 7 कांटे आपको एक एक करते हुए भगवान शिव के शिवलिंग पर आपको अर्पित करना है। आप अर्पित करोगे ना तो एक एक अर्पित करोगे, जब आपको श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करना, एक एक अर्पित करना है, सातों एक साथ अर्पित नहीं करना है, एक एक अर्पित करना। आपके जीवन के जो भी मेन दिक्कत है, जो भी परेशानी है, उसका स्मरण करना, महादेव से प्रार्थना करना, वो दूर हो जाए, ऐसी कामना करते हुए 7 belpatra के पेड़ के कांटे आपको अर्पित कर देना है। यकीन मानिए, ये उपाय करने से आपके जीवन के आ रहे जितने भी संकट है, परेशानी है, वो सब दूर हो जाएगी।
तो ये उपाय आप कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं दूसरे विशेष उपाय की। ये उपाय आपको करना है शहद से। देखो, शहद से ओम बनाने वाला विशेष उपाय है। ये उपाय आप करते हैं ना तो जीवन में जितनी भी उदासी है, जीवन में जितना भी संकट है, जो व्यक्ति आपके घर में ऐसा कोई व्यक्ति हो जो बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में रहता हो, बहुत ज़्यादा आलसी हो, जिससे कोई काम होता ही नहीं हो, उसको काम को बोलो तो वो बिल्कुल धीरे धीरे करता है, ढील पोल करता है, तो ऐसे व्यक्ति को उजागर करने के लिए उसका नाम और गोत्र बोल करके आपको ये शहद वाला विशेष उपाय करना है। देखो कैसे करना है समझना। एक belpatra लेना है, ठीक है, साथ में लेना है थोड़ा सा शहद, साथ में लेना है तांबे के पात्र के अंदर जल। ये तीनों सामग्री लेकर के रवि प्रदोष या तो सोम प्रदोष पर 5 मई या तो 20 मई को आप ये उपाय कर सकते हैं। आपको क्या करना है, भगवान शिव के मंदिर में जाओगे, भगवान शिव के शिवलिंग पर देखो क्या करना है, सबसे पहले सीधे हाथ की चीठी उंगली के पास वाली जो उंगली है जिसे हम कहते हैं अनामिका उंगली, अनामिका उंगली में आपको शहद से शहद लेना है थोड़ा सा, और ओम का निर्माण कहाँ पर करोगे, माता अशोक सुंदरी वाली जगह पर। देखो वीडियो के अंदर बताने का प्रयास कर रहा हूँ, चंद्र बिंदु भी आपको लगाना है। ओम का निर्माण करना माता अशोक सुंदरी वाले स्थान पर, और एक belpatra जो है वो भगवान शिव के शिवलिंग पर अर्पित करना। चिकना वाला हिस्सा भगवान शिव के शिवलिंग पर स्पर्श होना चाहिए और डंडी का हिस्सा होना चाहिए जलाधारी की तरफ, ठीक है। देखो वीडियो के अंदर बताने का प्रयास कर रहा हूँ, इस प्रकार से आप अर्पित कर देना। और तांबे का पात्र का जो जल है वो आपको भगवान शिव के शिवलिंग पर सुरेश्वर, स्क्रीन पर आपको नाम मिल जाएगा, सुरेश्वर महादेव के नाम से अर्पित करना। और जैसे belpatra के ऊपर अर्पित करोगे भगवान शिव के शिवलिंग पर जाएगा, फिर जलाधारी के वहाँ से बहता हुआ वो जल आएगा, उस जल को आपको झेल लेना है। जब आप सुरेश्वर महादेव का स्मरण करोगे उसके पहले जो भी व्यक्ति आपके घर में आलसी है, उदास रहता है, काम में जिसका मन नहीं लगता है, उसका नाम और गोत्र बोलना और सुरेश्वर महादेव से प्रार्थना करना और ये जल अर्पित करना और इस जल को झेल लेना। और इस जल को झेलने के बाद भगवान शिव से प्रार्थना करना, सुरेश्वर महादेव का स्मरण करना कि उस व्यक्ति के जीवन में तेज आए। जो भी आपके घर में व्यक्ति है उसका नाम लेना, उसकी गोत्र बोलना और इस व्यक्ति को, इस, इस व्यक्ति के जीवन में जो भी उदासी है वो दूर हो जाए, ऐसी कामना करने के बाद आपको इस जल का छिड़काव उस व्यक्ति के ऊपर आपको करना है। बेहद खास ये उपाय है, ये उपाय भी आपको रवि प्रदोष या तो सोम प्रदोष पर आप कर सकते हैं। ये हो गया दूसरा उपाय। अब हम बात करते हैं तीसरे विशेष उपाय की, जो कि केवल और केवल वैशाख के प्रदोष पर ही किए जाते हैं। तो ये मौका आपको गंवाना नहीं है। ये उपाय करने से आपके जीवन की आ रही जितनी भी परेशानी है, तमाम परेशानी आपकी दूर होने वाली है। तमाम संकट जो हैं आपके जीवन में जो आ रहे हैं, बार बार अगर आपके जीवन में परेशानी उत्पन्न हो जाती है ना, तो ये उपाय आपको करना है। देखो, स्क्रीन पर आपको क्या दिख रहा है? बेल का फल, ठीक है। आपको क्या करना है, बेल के फल का जो अंदर का जो गुर्दा है उसको आपको निकाल लेना है। अब देखो यहाँ पर एक चीज़ समझना, पूरा निकालने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा भी आप उपाय के लिए निकाल रहे हो ना तो आप निकाल सकते हो। थोड़ा सा निकालना है, पूरा निकालने की ज़रूरत नहीं है। जितना निकाल सको आप निकाल लीजिए, थोड़ा सा आप निकाल लेना। साथ में लेना है तांबे के पात्र के अंदर जल, ठीक है। यहाँ पर एक चीज़ समझना, अगर आपके जीवन में कोई परेशानी जो लंबे समय से है, आपकी कोई मनोकामना जो कई दिनों से परिपूर्ण नहीं हो रही है, तो आपकी मनोकामना पूर्ति के लिए आप ये उपाय करेंगे। ये उपाय वैशाख के प्रदोष पर ही किया जाता है और ये उपाय आप कब करोगे? प्रदोष काल के समय। देखो वैसे तो ये जितने भी हमने उपाय बताए ना, ये उपाय आपको प्रदोष काल के समय ही करना है। प्रदोष काल का समय मालूम है ना? देखो 5 मई को प्रदोष काल का समय लगभग शाम को पाँच बजकर इकतालीस मिनट से लेकर के शुरू हो जाएगा और आ, समझ लो डेढ़ घंटे तक ये प्रदोष काल का समय रहने वाला है। तो विशेष ध्यान रखना, प्रदोष काल के समय ही आपको ये उपाय करना है। और प्रदोष काल जो है सूर्यास्त के 45 मिनट पूर्व शुरू हो जाता है और सूर्यास्त के 45 मिनट बाद तक रहता है। आपको क्या करना है, तांबे के पात्र के अंदर ये बेल फल आपको डालना है, अंदर का गुर्दा डालना है और उसके बाद जल उसके अंदर भरना है और उसके बाद भगवान शिव के शिवलिंग के वहाँ पर आपके घर के आसपास जो भी भगवान शिव का मंदिर है वहाँ पर जाना। ये उपाय आप रोग मुक्ति के लिए भी कर सकते हैं। अगर रोग मुक्ति के लिए अगर आप ये उपाय कर रहे हैं तो कुंदकेश्वर महादेव के नाम से ये जल आपको अर्पित करना है उत्तरमुखी होकर के। कुंदकेश्वर महादेव की कृपा से जीवन में आ रहे जितने भी रोग हैं वो सब दूर हो जाएंगे। आप ये उपाय जैसे रवि प्रदोष है तो सूर्येश्वर महादेव के नाम से भी कर सकते हो। ये उपाय करने से जीवन में ऊर्जा की प्राप्ति होती है। सोमवार के प्रदोष पर कर रहे हो तो चंद्रमौली महादेव का नाम स्मरण करते हुए भी कर सकते हो, जो आपके जीवन में सुख शांति लेकर के आते हैं। तो किसी भी महादेव का नाम स्मरण कर सकते हो, अवधूतेश्वर महादेव का स्मरण कर सकते हो, आपके जीवन के सारे संकट दूर हो जाएंगे। तो ये उपाय भी विशेषकर आप कर सकते हो और ये उपाय केवल और केवल वैशाख के प्रदोष पर ही किया जाता है, इसलिए हमने आपको बताने का प्रयास किया है। देखो आज के इस पूरे वीडियो में हमने तीन महा उपाय के बारे में बात करा है और 5 मई 20 मई दो दिन आपके पास हैं, प्रदोष के तिथि है, दोनों प्रदोष पर त्रयोदशी तिथि पर आप ये उपाय ज़रूर करना। अगर कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो एक बार कमेंट में ज़रूर पूछना, गलती आपको नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, हर हर महादेव।